अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ईश्वरीय ज्ञान की धारणा का सबूत है ईश्वरीय सेवा। ईश्वरीय सेवा हमें सर्व की दुआओं का पात्र बना देती है। इसलिए भक्ति हो या ज्ञान, सेवा का बहुत अधिक महत्व है। परंतु सेवा की विधियों में समय प्रमाण, व्यक्ति प्रमाण, परिस्थिति प्रमाण, परिवर्तन करना व नवीनता लाना भी बहुत अधिक ज़रूरी है। ईश्वरीय सेवा की नवीन विधियों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आज हम बात करेंगे 1 जनवरी 1986 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है नव वर्ष पर नवीनता की मुबारक। वैसे पिछले एपिसोड में हम इसी विषय पर बात कर रहे थे और जान रहे थे कि कैसे हम प्रभावशाली सेवा से परमात्मा को प्रत्यक्ष कर सकते हैं और कैसे हम संकल्पों द्वारा ईश्वरीय सेवा को बढ़ा सकते हैं। तो सब इसी विषय को आगे बढ़ाते हैं तो परमात्मा हमसे कहते हैं कि हर समय कोई सेवा की नवीनता का प्लान बनाते रहो। ऐसा प्लान हो जो विहंग मार्ग की सेवा का विशेष साधन हो। अभी ऐसी कोई कमाल करके दिखाओ। जब स्वयं निर्विघ्न हो, अचल हो, तो सेवा में नवीनता सहज दिखा सकते हो। जितना योग युक्त बनेंगे उतनी नवीनता टच होगी। ऐसा करना है और याद के बल से सफलता मिल जाएगी। पर सब कैसे ईश्वरीय सेवा के प्लान हमें योग युक्त होकर टच होते हैं और कैसे उसमें सफलता मिलती है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सब बच्चों को सेवा के नए नए प्लान सुनाते भी हैं और कहते हैं जितना आप बच्चे योग युक्त होकर के रहेंगे, जितना अपनी निर्विघ्न स्थिति में रहेंगे, उतना टचिंग आएगी, क्योंकि परमात्मा तो अपने बच्चों से बहुत महान कार्य कराना चाहते हैं।
जी। जी।
एक है चींटी मार की सेवा, माना बहुत छोटी छोटी सेवाएं हम करते हैं।
और एक है विहंग मार्ग की सेवा, बेहद की सेवा। तो एक स्थान पर रहते हुए हम विश्व कल्याण की सेवा कर सकें, उसके लिए परमात्मा कहता है जितना आप योग युक्त होंगे, जितना आप निर्विकल्प स्थिति में रहेंगे, संकल्प तो चलते हैं, लेकिन जितना हमारे योग युक्त स्थिति के सीमित संकल्प हैं, संकल्पों की अच्छी क्वालिटी है, उसमें टचिंग आती है। जैसे परमात्मा अपने आप टच करते बच्चे, ये सेवा करने से सफलता मिलेगी, ये सेवा करो, ऐसे करो। तो हमारे मन की जितनी एकाग्रता है, जितनी शुद्धता है संकल्पों की, उतना परमात्मा के संकल्पों को हम कैच कर सकते हैं, वो हमसे क्या चाहते हैं।
हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको ये बहुत अच्छी विधि बताते हैं कि जितना आप बच्चे योग युक्त रहेंगे, बाबा की याद में रहेंगे, माना मन और बुद्धि को एकाग्र कर लेंगे, उतना आपको परमात्मा की टचिंग्स आएंगी और नए नए सेवा के प्लान्स आप बनाते रहेंगे और प्रैक्टिकल होता रहेगा।
जी, परमात्मा आगे कहते हैं कि जितना खजानों की स्मृति में रहेंगे उतना समर्थ बनते जाएंगे, और जहाँ समर्थ है वहाँ व्यर्थ खत्म हो जाता है। व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ समय, व्यर्थ बोल सब बदल जाता है। वैसा व्यर्थ को खत्म करने की ये विधि थोड़ा स्पष्ट करें।
वास्तव में कई बार हमारे संकल्प व्यर्थ और समर्थ बीच बीच में चलते रहते हैं, लेकिन परमात्मा चाहते हैं मेरे बच्चे ज्ञान खजाने से संपन्न बने।
जी।
ज्ञान का जितना हम अच्छा मनन चिंतन करते हैं, उन विचारों में हम रमण करते हैं, उतना व्यर्थ अपने आप समाप्त हो जाता है। जब हमारे बोल, संकल्प और कर्म उसमें व्यर्थ से मुक्त हो जाते हैं, तब वो समर्थ विचार जो चलते हैं वही शक्तिशाली होते हैं और उस समर्थ विचारों से हमें जरूर कोई न कोई सेवा में नवीनता का अनुभव भी होता है और उसकी सफलता भी मिलती है।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं पहले अपने संकल्पों को चेक करो, संकल्पों में किसी भी प्रकार की हलचल तो नहीं है, व्यर्थ बातें तो बार बार इमर्ज नहीं होती। जब व्यर्थ को हम स्टॉप करेंगे, और उसकी विधि यही है कि हम जितना ज्ञान का चिंतन करते हैं, पॉजिटिव संकल्पों में रहने की आदत डालते हैं, समर्थ संकल्प हमारे शक्तिशाली संकल्प व्यर्थ को समाप्त कर देते हैं और जब व्यर्थ समाप्त हो जाता है तो परमात्मा की यथार्थ टचिंग आती है, अपने आप टच होता है।
हम्म।
ये करने से ये सफलता प्राप्त हो सकती है।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं व्यर्थ संकल्प, बोल और कर्म, जहाँ पर व्यर्थ है उसको स्टॉप करो और ज्ञान चिंतन से अपने संकल्पों को शक्तिशाली समर्थ बनाओ।
जी, तो सब परमात्मा कहते हैं कि नई जीवन में आ गए, नई जीवन, नया उमंग, नया उत्साह, हर घड़ी नई, हर समय नया। तो हर संकल्प में नया उमंग, नया उत्साह रहे। कल क्या थे, आज क्या बन गए। अभी पुराना संकल्प, पुराना संस्कार रहा तो नहीं है।
थोड़ा भी नहीं तो सदा इसी उमंग में आगे बढ़ते चलो। जब सब कुछ पा लिया तो भरपूर हो गए ना। भरपूर चीज़ कभी हलचल में नहीं आती। संपन्न बनना अर्थात अचल बनना। मतलब संपन्नता की स्थिति को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा ने हम सबको जो नया जन्म दिया, नई जीवन दी, तो ये जो नई जीवन है इसमें नए उमंग, नए उत्साह में हमें रहना है।
जी। जी।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि आपका जो पिछला जन्म था, जो पिछला जन्म विकारों से उत्पन्न हुआ, परमात्मा कहते हैं उस पुराने संस्कार, पुराने जन्म को भूल करके इस नए जन्म की स्मृति में रहो कि ये हमें नया जन्म परमात्मा के द्वारा मुख वंशावली जन्म प्राप्त हुआ है।
जी। जी। जी।
जब हम इस नए जीवन और नए जन्म की स्मृति में रहते हैं तो हमारे संकल्पों में भी नवीनता आती है, नया उमंग आता है, नया उत्साह आता है।
हम्म।
और जितना हम नए उमंग उत्साह से कोई संकल्प करते हैं, प्लान बनाते हैं, तो वो बहुत शक्तिशाली होते हैं, दृढ़ होते हैं और उसमें सफलता प्राप्त होती है।
जी।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं अगर संपन्नता को प्राप्त करना, सेवाओं को संपन्न करना है और अपनी स्थिति को संपन्न बनाना है, इन दोनों बातों के लिए आपके संकल्पों में नवीनता होनी चाहिए।
जी।
पास्ट जीवन के कोई भी संस्कार, कोई भी संकल्प इमर्ज ना हो, क्योंकि ये हमारा नया जन्म, ब्राह्मण जन्म है, ये हमारा द्विज जन्म है, मुख वंशावली जन्म है।
हम्म।
तो इस जन्म की, जीवन की जितनी स्मृति रहती है उतना हम पास्ट को भुला सकते हैं। और जब पास्ट का जो बीता हुआ जन्म है उसके संस्कार, उसके संकल्प इमर्ज नहीं होते, तो हम नवीनता से पुरुषार्थ कर सकते हैं, नए संकल्पों से, नए उमंग उत्साह से सेवाएं कर सकते हैं। तो दोनों में सफलता का आधार, संपन्नता का आधार नए जन्म की स्मृति है।
बिल्कुल भाई साहब, परंतु भाई साहब कहने में तो अच्छा लगता है और हम चाहते भी हैं कि हम पुराने को भूल जाएं, पुराने संस्कार स्वभाव इमर्ज ना हो, परंतु प्रैक्टिकल बात यह है कि बार-बार वही संस्कार हमें आगे बढ़ने नहीं देते।
उसका कारण है स्मृति और विस्मृति का खेल।
जी।
जितना हम अपने स्मृति को बार बार रिवाइज करते हैं कि ये जन्म हमारा कौन सा है, उतना स्मृति के आधार से हम समर्थ बन सकते हैं। अगर हमें स्मृति ही नहीं रहती कि हम नए जन्म वाली ब्राह्मण आत्माएं हैं, ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारियों का यह नया जन्म है, मरजीवा जन्म है, तो इस स्मृति को बार बार हमें रिवाइज करना होगा, बार बार लाना पड़ेगा। और जब स्मृति कायम हो जाएगी तब हम पास्ट की बातों को भूल सकते हैं। जब तक हमने अपने इस ब्राह्मण जीवन को, इस जन्म को ही बार बार नहीं समझा कि हमारा एक कितना वंडरफुल जन्म है, मर्जीवा जन्म है, ब्रह्मा के मुख से ज्ञान लेकर के हमको ये नया जन्म मिला है, तो जब इसको हम बार बार याद रखेंगे, स्मृति में लाएंगे, तो हम समर्थ बन सकते हैं।
हम्म, परमात्मा आगे कहते हैं कि भक्ति अर्थात मेहनत, ज्ञान अर्थात सहज फल की प्राप्ति, जितना संबंध और स्नेह से याद करते हो उतना सहज अनुभव होता है। सदा अपना यह वरदान याद रखना कि मैं हूँ ही सहज योगी। तो जैसी स्मृति होगी वैसी स्थिति स्वतः बन जाएगी। मतलब सहज योगी बनने की स्मृति से ही स्थिति बन जाती है। इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा अपने बच्चों की मेहनत को वर्तमान समय देखते हैं। कोई कोई बच्चे जैसे भक्ति में मेहनत करते थे, ऐसे ज्ञान में आने के बाद भी मेहनत कर रहे हैं। परमात्मा कहते हैं अगर इस योगी जीवन में जो पवित्र योगी जीवन आपको मिला है, इसमें भी अगर मेहनत का अनुभव हो रहा है, सहज योगी जीवन का अनुभव नहीं हो रहा है, तो इस जीवन की माना आपका संबंध परमात्मा से यथार्थ नहीं है।
जी।
अगर संबंध और स्नेह की स्मृति है कि हम किसके हैं, किसने हमें अपना बनाया है, जिसको हम इतना समय से पुकार रहे थे, ढूंढ रहे थे, जिसके लिए इतनी भक्ति की है, इतनी पूजा की है, वही परमात्मा हमारा माता पिता बन करके हम बच्चों को अडॉप्ट किया है। तो इस स्मृति में हम जितना रहते हैं उतना योगी जीवन सहज अनुभव होती है, नहीं तो इस योगी जीवन में भी मेहनत का अनुभव होता है।
तो कई बार स्मृति तो रहती है परंतु अनुभूतियों में कहीं ना कहीं कमी होती है।
तो स्मृति को हमें स्वरूप में लाना पड़ेगा।
जी।
जब हम ब्राह्मण जीवन की स्मृति में रहते हैं कि ये हमारा नया जन्म है, तो उस स्मृति को हम अपने प्रैक्टिकल कर्म में देखें, अनुभव करें कि हम वास्तव में ब्राह्मण हैं तो ब्राह्मणों का देखना, बोलना, सोचना क्या होना चाहिए। सिर्फ स्मृति नहीं है, लेकिन स्मृति को हम स्वरूप में ला रहे हैं कि हम पवित्र आत्माएं हैं, हमारा नया जन्म है, विकारी जन्म ये नहीं है। जितना हमारी स्मृति स्वरूप में आती जाती है उतना सहज हो जाता है।
जी। परमात्मा कहते हैं कि वाह भाग्य और वाह भाग्य विधाता, यह दोनों स्मृतियाँ स्वतः ही नष्टो मोहा बना देंगी और सदा आगे बढ़ते रहेंगे। सदा एक बल और एक भरोसे में रहते हुए सबको यही अनुभव कराओ, संदेश देते चलो। एक दिन अवश्य आएगा जो बाप की प्रत्यक्षता विश्व में होगी। बस अब भाग्य और भाग्य विधाता की स्मृति नष्टो मोहा बना देती है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि वर्तमान समय ये स्मृति अगर हमें रहती है कि संगम युग पर कितना श्रेष्ठ हमारा भाग्य है, जो स्वयं भाग्य विधाता के हम बच्चे बन गए। अब जिसका पिता ही भाग्य विधाता हो, भाग्य बनाने वाला हो, उसके बच्चे कितने भाग्यवान हैं। और जब ये स्मृति रहती है कि हम सब भाग्य विधाता की डायरेक्ट भाग्यवान आत्माएं हैं, तो जो देहधारी आत्माएं जिनके आधार पर हम एक दूसरे के पर आधारित हैं, मोह का कारण क्या है? स्वार्थ भावनाएं, कुछ न कुछ प्राप्तियां।
जी।
अगर वो प्राप्तियां हो रही हैं तो उनसे स्नेह जुटता जाता है और स्नेह से मोह की उत्पत्ति हो जाती है।
परमात्मा कह रहे हैं जब आपको भाग्य विधाता ही मिल गया, सब कुछ भाग्य में आपको दे दिया, तो किसी भी देहधारी से कोई भी चीज़ की प्राप्ति की इच्छा नहीं रखती, कोई स्वार्थ भावना नहीं रहती। संबंध निभाते हैं, लेकिन संबंधों में जहाँ स्वार्थ है वहाँ मोह की उत्पत्ति है, और जहाँ स्वार्थ नहीं है वहाँ हम स्नेहयुक्त व्यवहार जरूर करते हैं, संबंध में आते हैं, लेकिन एक दूसरे में फंसते नहीं, अटैचमेंट नहीं होती। तो परमात्मा कह रहे हैं जब ये दो स्मृतियाँ रहती हैं कि संगम युग पर मेरा कितना श्रेष्ठ भाग्य है और भाग्य विधाता हमारा डायरेक्ट बाप है, भगवान है, उसके बच्चे होने के कारण कोई भी देहधारी आत्मा अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर कर सकती, उन सबसे हम सहज नष्टोमोहा बन जाते हैं।
जी। फिर सब परमात्मा कहते हैं कि स्व उन्नति सेवा की उन्नति का विशेष आधार है। तो सदा स्व उन्नति अनुभव करते हो, जो कल थे वह आज और आगे बढ़े, इसको कहते हैं स्व उन्नति। स्व उन्नति कम है तो सेवा भी कम है। जो भी कर्म करते हो उस श्रेष्ठ कर्म द्वारा सेवा करने वाले सदा प्रत्यक्ष फल प्राप्त करते रहते हैं। सिर्फ किसी को मुख से परिचय देना ही सेवा नहीं है, लेकिन कर्म द्वारा भी श्रेष्ठ कर्म की प्रेरणा देना यह भी सेवा है। सदा सेवाधारी अर्थात मनसा वाचा कर्मणा तीनों में सदा सेवा करने वाले, सेवा ही श्रेष्ठ भाग्य का अनुभव कराती है। सब सेवा की इन विधियों को थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि परमात्मा ने अपने बच्चों को सेवाधारी बनाया, लेकिन सेवा का सबसे पहला आधार है स्व की स्थिति।
जी।
जितनी हमारी स्व की स्थिति उन्नति की ओर बढ़ती जाती है, आगे बढ़ते जाते हैं, उतनी सेवाएं अपने आप होती हैं। परमात्मा कहते हैं अगर आप स्व स्थिति में स्थित होकर के कोई कर्म कर रहे हो तो वो कर्म भी दूसरों को प्रेरणा दे रहा है, उससे लोग सीख रहे हैं।
जी।
आप जैसे कर्म कर रहे हो तो कर्मों से गुणों का दान हो रहा है।
जी।
तो परमात्मा सिर्फ ये नहीं कह रहे हैं कि सेवा माना ज्ञान दे देना, किसी को मुख से कुछ सुना देना।
जी।
सेवा में मनसा वाचा कर्मणा तीनों बातें आती हैं।
हम्म।
मन के जितने अच्छे शुद्ध पवित्र संकल्प हैं, जितनी हमारे मन में शुभ भावनाएं हैं, और वाचा जितनी ज्ञान युक्त है, उतना ही कर्मों में भी कुशलता आती है। तो तीनों की जरूरत है बेहद सेवा के लिए।
जी।
तो सेवा की कोई भी प्लानिंग करते हैं तो केवल ये न सोचें कि ये कर्मणा सेवा है या ये वाचा सेवा है, यही श्रेष्ठ सेवा है।
हम्म हम्म।
परमात्मा तीनों प्रकार की सेवा को कहते हैं कि सबसे नंबर वन सेवाएं हैं।
जी।
मनसा को बहुत शक्तिशाली बनाओ, बहुत अच्छी स्थिति अगर बनी हुई है तो आपके वाइब्रेशन, आपका ओरा बहुत अच्छी सेवा करेगा। और बहुत शुभ भावना से संकल्प होकर के कोई एक दो शब्द आप किसी को बोलेंगे तो वाचा सेवा हो जाएगी।
बिल्कुल।
लेकिन मान लो वाचा और मनसा सेवा में आप पीछे हैं, कर्मणा सेवा आपको बहुत मिली हुई है, बहुत बिजी रहते हैं, तो कर्म में कुशलता अगर है, कर्म में करते हुए भी आप बहुत हल्के हैं, बहुत खुश हैं और बहुत प्यार से कर रहे हैं, तो लोगों को उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कह रहे हैं कर्मों से जैसे लोगों को श्रेष्ठ कर्म करने की प्रेरणा मिल रही है, तो ये सेवाएं साथ साथ चलती रहें तब सफलता होगी।
हम्म हम्म।
और उसका आधार है स्व उन्नति, स्व स्थिति।
जी।
जितनी स्व स्थिति अच्छी है उतनी सेवाएं अच्छी होती हैं।
बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि सेवा ब्राह्मण जीवन का धर्म है। जैसे जीवन के और और स्थूल धर्म है, ऐसे ब्राह्मण जीवन का स्वधर्म है। सेवा का चांस मिले तो करेंगे, नहीं सदा चांस है। करने वाले करें तो चांस ही चांस है। कितना बड़ा जंगल है, इसमें जितना जो करे उतना अपने लिए वर्तमान और भविष्य बनाता है। तो सदा के सेवाधारी हैं, यह लक्ष्य पक्का रहे। सेवा के बिना जीवन नहीं। मनसा करो, वाणी से करो, कर्म से करो, संपर्क से करो, लेकिन सेवा ज़रूर करनी है। सेवा के बिना रह नहीं सकते, इसको कहते हैं सेवाधारी। तो सब परमात्मा ने सेवा को ब्राह्मण जीवन का स्वधर्म कहा है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
कई लोग सोचते हैं कि हमारे पास कोई सेवाएं ही नहीं हैं, हम तो फ्री रहते हैं।
हाँ जी।
परमात्मा कहते हैं सेवाधारी बच्चों का धर्म ही सेवा है, वो सेवा के बिना रह ही नहीं सकते। जैसे कर्म क्षेत्र पर कोई भी आत्मा कर्म के बिना नहीं रह सकती, ऐसे ही ब्राह्मण आत्माएं कुछ न कुछ दूसरों को अपने शक्ति से दान करती हैं, उसको सेवा कहा जाता है। मनसा से अगर वो शक्तियों का दान करती हैं, शुभ भावनाएं रखती हैं, श्रेष्ठ संकल्प रखती हैं, तो भी एक सेवा है।
जी।
आप खुश रहते हैं, प्रसन्नचित रहते हैं, तो प्रसन्नता के वायुमंडल में वाइब्रेशन फैलते हैं चारों तरफ।
हम्म।
आप अगर मुस्कुरा रहे हैं, आप अंदर से बहुत हर्षित हैं, तो हर्षित चित्त देख कर के लोग आपका चेहरा देख कर के भी खुश हो जाते हैं। तो ये भी एक प्रकार की सेवा है।
जी।
परमात्मा कह रहे हैं इतना बड़ा जंगल है, सारी दुनिया है, और कोई कहे मेरे पास कोई सेवा ही नहीं है। परमात्मा कहता है वो भूल गया है कि वो सेवा के बिना रह ही नहीं सकता, उसका धर्म ही सेवा है।
हम्म।
लेकिन विधियां अलग-अलग हो सकती हैं। मान लो आज कोई का शरीर साथ नहीं दे रहा है, बीमार है, बिस्तर पर है, वो सोचता मैं तो कुछ सेवा करता ही नहीं हूँ। परमात्मा कहता है नहीं, अगर आप बिस्तर पर लेटे लेटे बहुत संतुष्ट हैं, बहुत मन प्रसन्न है, ये शरीर की भोगना अलग चीज़ है, मैं आत्मा परमात्मा के प्यार में समाई हुई हूँ, अंदर से स्थिति डगमग नहीं हो रही है, तो वो स्थिति को देख करके जो आपसे मिलने आएगा, जो आपको देखेगा, उसको लगेगा इतनी बीमारी में इतनी ऐसी स्थिति में भी कितना खुश है ये, ये भी एक सेवा है।
हम्म। जी।
तो परमात्मा कहता है सेवा की बहुत बड़ी फील्ड है और ब्राह्मण आत्माएं सेवा के बिना रह ही नहीं सकती, उनका ये धर्म है, उनको सेवा करनी ही है। तो उस स्मृति में हम रहें कि मनसा करें या वाचा करें या संबंध संपर्क से करें, अपने खुशनुमा चेहरे से करें, किसी को एक दो शब्द प्यार के बोल दें, मधुर व्यवहार करें, ये भी तो एक सेवा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि योगी का अर्थ ही है निरंतर याद में रहने वाले। तो योगी भी हो और राजा भी हो। योगी जीवन का अर्थ है याद कभी भूल नहीं सकती। योग लगाने वाले योगी नहीं, योगी जीवन वाले योगी हो। लगाने वाले का कब लगेगा कब नहीं, लेकिन जीवन सदा रहती है। खाते पीते चलते जीवन होती है, या सिर्फ जब बैठते हो तब जीवन है, चलते हो तब जीवन है, हर कार्य करते जीवन है। तो यही स्मृति रहे कि हम योगी जीवन वाले हैं। तब योगी जीवन को थोड़ा और स्पष्ट करें।
परमात्मा अपने बच्चों को योग लगाने वाले या एक दो घंटे की योगी नहीं देखना चाहते। योगी जीवन है, चलते फिरते खाते बैठते अगर हम परमात्मा की स्मृति में रहते हैं, एक तरफ कर्मेंद्रियों के राजा हैं और दूसरी तरफ परमात्मा के प्यार में समाये हुए हैं, तो हम निरंतर सहज योगी हैं और योगी हमारी जीवन है।
जी। जी।
एक दो घंटे के योगी नहीं, अभी लगाया अभी टूट गया, उसको योगी नहीं कहते।
जी।
योगी जीवन है और जो राजा है, कर्मेंद्रियों का राज, राजा बन करके रहता है, उसका योग स्वतः लगा रहता है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने सेवा के विहंग मार्ग को और उसके विस्तार को बहुत ही गहराई से समझा। मतलब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि जितना हम योग युक्त रहेंगे उतना सेवा की नवीन विधियां टच होंगी और याद के बल से सफलता सहज मिल जाएगी। परमात्मा ने कहा कि नष्टोमोहा बनने के लिए सदा स्मृति रहे, वहाँ मेरा भाग्य और वहाँ भाग्य विधाता। परमात्मा ने कहा कि ब्राह्मण जीवन का धर्म है सेवा, अतः हमें सदा मनसा वाचा कर्मणा संबंध संपर्क द्वारा सदा सेवा करनी है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार।
अविनाशी और अनगिनत खजानों को स्मृति में लाने से, एक एक खजाने को स्मृति में लाओ, स्मृति में लाने से खुशी होगी, समर्थ बनते जाएंगे और जहां समर्थ है वहां व्यर्थ खत्म हो जाता है। वाह भाग्य और वाह भाग्य विधाता, ये दोनों स्मृतियां स्वतः ही नष्टोमोहा बना देंगी। स्व उन्नति सेवा की उन्नति का विशेष आधार है। स्व उन्नति कम है तो सेवा भी कम है। योगी जीवन का अर्थ है याद कभी भूल नहीं सकती। योग लगाने वाले योगी नहीं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।